हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं पंकज सवर आपके अपने YouTube channel bitcoin Expert India में आप सभी का दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, bitcoin थोड़ा सा अब जो है जैसे ही नया महीना शुरू हुआ है एक अच्छी जो है परफॉर्मेंस दिखा रहा है और आप देख सकते हो जो अप्रैल की क्लोजिंग थी उससे ऑलमोस्ट तीन चार हज़ार डॉलर ऊपर आ गया है। लेकिन आज का दिन आप याद रखिएगा तीन मई दो हज़ार इक्कीस का, क्योंकि इथीरियम ने छू लिया है एक माइलस्टोन, एक ऐसा आंकड़ा जो हम लगातार जब इथीरियम का प्राइस आप कह सकते हो कि ऑलमोस्ट जब 1100-1200 डॉलर था, 600 डॉलर था, 1800 डॉलर था, हम लगातार आपको बोल रहे थे कि हमारा जो अल्टीमेट target है वो है $3000 का। और आज जो है इसने $3000 का एक नया बेंचमार्क हासिल कर लिया है, एक माइलस्टोन हासिल कर लिया है। और मज़े की बात पता है क्या है कि अगर मैं इंडियन मार्केट में देखता हूं तो ऑलमोस्ट 2.5 लाख रुपए का एक इथीरियम इस टाइम पे ट्रेड कर रहा है, जो कि कहीं ना कहीं एक बताता है कि हम सोच रहे थे कि कभी इथीरियम दोबारा से 1 लाख का होगा कि नहीं होगा, क्योंकि 2017 में क्या हुआ था, 1 लाख तक पहुंचा था, उसके बाद ये नीचे आया था और 2021 4 साल के अंदर ही ये पहुंच गया है कि हम सोच रहे 2 लाख भी होगा कि नहीं होगा, और अब जो है 2.5 लाख के आसपास चल रहा है। लेकिन कहानी यहाँ ख़त्म नहीं हुई है, कहानी यहाँ पे अभी शुरू लगती है, क्योंकि अभी जो है इथीरियम की अगर मैं बात करूँ पर्सनली तो $5000 तक भी जा सकता है। अगर $5000 की बात करें तो ये साढ़े तीन चार लाख जो है रुपए भी हो सकता है। तो क्या है टेक्निकली वो आपको बताएंगे, और क्या लगता है XRP के अंदर, BNB के अंदर या और दूसरे COINS के अंदर, और एक कॉइन खासकर आपको बताएंगे जो आने वाले टाइम में एक अच्छा आपको रिटर्न दे सकता है और कहीं ना कहीं वो डायरेक्टली रिलेट करता है इथीरियम से। तो क्या बहुत सारे कारण रहे हैं इथीरियम के लिए, तो ये सारी बात इस वीडियो में फटाफट करने वाले हैं। लेकिन आप सबसे पहले रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, यही हमें मोटिवेट करता है, यही आपका प्यार है जो हमें, जो आपकी इस लाइक्स के माध्यम से हमें दिखता है। तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा दिन है और एक नया जो है माइलस्टोन आप कह सकते हो कि इथीरियम ने अचीव किया है। तो बहुत सारे कारण रहे हैं। और साथ के साथ आपसे एक और रिक्वेस्ट है कि हमारे जो Telegram और Twitter को भी फॉलो कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारी जो इन्फॉर्मेशन होती है वो हम अपने Twitter और Telegram के माध्यम से देते रहते हैं, जो कई बार हमारी वीडियोस में मिस हो जाती है। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है उसको भी फॉलो कर लीजिए, ताकि जो भी एकदम से इंस्टेंट अपडेट हो वो आपको मिले। और जो हमारे छः कॉइन हमने आपको बताए थे दो दिन पहले, I am sure उसमें भी आप कुछ अच्छा प्रॉफिट बना रहे होंगे।
अब अभी तक तो ऐसा ही लग रहा है। तो इसको भी फॉलो कर लीजिएगा Telegram और Twitter को। तो अब दोस्तों बात करते हैं कि इथीरियम अब यहाँ से क्या लगता है, तीन हज़ार डॉलर अगर ढाई लाख रुपए की बात करें तो ऑलमोस्ट ढाई लाख रुपए बहुत बड़ा अमाउंट लगता है। अगर एक इथीरियम की बात करें, 2017 की बात छोड़ो, 2020 के अंदर मार्च का अगर क्रैश देखा होगा तो ये सात आठ हज़ार रुपये पे आ गया था और इस टाइम पे तीन हज़ार डॉलर से ऊपर चल रहा है। और अगर टोटल मार्केट कैप देखें इसका तो हैरानी हो जाती है कि ऑलमोस्ट साढ़े तीन सौ बिलियन डॉलर का ये इसका कैप है और पंद्रह परसेंट पूरी मार्केट का जो है शेयर इसने crypto, crypto मार्केट का कैप्चर कर लिया है। तो आप कह सकते हो कि पूरा का पूरा जो शेयर है कहीं ना कहीं इस टाइम पे इथीरियम भी अब खा रहा है। लेकिन दोस्तों जो सबसे इंटरेस्टिंग बात लगी है, इथीरियम जो है अब जो है रैंकिंग टोटल दुनिया की अगर एसेट्स क्लास में देखें तो ऊपर चढ़ता जा रहा है। पेपाल हो, पीएनजी हो, नेस्ले हो, बैंक ऑफ अमेरिका हो, उनको भी इसने अब पछाड़ दिया है अगर टोटल एसेट्स की बात करें। और जिस हिसाब से परफॉर्म कर रहा है, जिस हिसाब से चीज़ें लग रही हैं, तो आने वाले टाइम में आप उम्मीद कर सकते हो कि ये जो है आपको टॉप ट्वेंटी रैंक में भी दिखे। अब बात करते हैं कि टेक्निकली क्या लगता है, टेक्निकली क्या है यहाँ से कि इथीरियम क्या हो सकता है, क्योंकि बहुत सारी एडॉप्शन इथीरियम को लेके भी कह रहे हैं और इथीरियम को क्या कहा जाता है कि कहीं ना कहीं crypto की बैकबोन बनती जा रही है। तो क्या यहाँ से लगता है टेक्निकली अगर मैं बात करता हूँ तो टेक्निकली अगर आप देखते हो तो हमारा target था पहला जो था सत्ताईस सौ पचास डॉलर, उसके बाद जो हमारा target था तीन हज़ार डॉलर का, जो हम आपको लगातार बता रहे थे, जो साइकोलॉजिकल जो target था। अब यहाँ पे समझने वाली बात क्या है कि अगर ये साढ़े ये तीन हज़ार डॉलर से ऊपर मेंटेन करता है तो फिर ये जो इसका अगला target है वो तैंतीस सौ डॉलर से तैंतीस सौ पचास डॉलर आपको देखने को मिल सकता है। और अल्टीमेटली अगर बात करें आने वाले इस साल के अंदर ये पाँच हज़ार डॉलर के लिए भी ट्राई कर सकता है। तो यहाँ से इसमें सिक्सटी टू एट्टी परसेंट अप जाने का पोटेंशियल है, लेकिन उसके लिए एक कंडीशन है, क्योंकि कहीं ना कहीं bitcoin की फॉर्म को हम इग्नोर नहीं कर सकते। क्योंकि अगर मैं बात करता हूँ bitcoin के अंदर और लेता हूँ इसका जो मंथली चार्ट, तो आपको आइडिया लग जाएगा, नक्शा जो आप देखते हो कि अगर इसका ऑल टाइम हाई देखते हैं bitcoin की फॉर्म में तो zero point one six B T C रहा है और इस टाइम पे ऐसा लग रहा है कि ये मंथली जो कैंडल है वो ब्रेकआउट के लिए जा रही है। और अगर आप ब्रेकआउट की बात करें 2000 जब ये हाफिंग हुई थी दो सोलह के अंदर और फिर 17 के अंदर अगले साल हमने क्या धूम धड़ाका देखा था, तो क्या bitcoin की फॉर्म में ऐसा कुछ देखने को मिल सकता है?
जी हाँ, ऐसा कुछ देखने को मिल भी सकता है, लेकिन अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आप बढ़ाते रहिए और यहाँ से आपका जो अगला target होना चाहिए bitcoin की फॉर्म में वो आपको 0.06 BTC से लेके 0.08 BTC और 0.1 BTC तक भी जा सकता है, क्योंकि बहुत सारी अपडेट्स, बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर चल रही हैं और वो जो है आने वाले टाइम के अंदर आपको देखने को मिलेंगी। और एडॉप्शन जिस हिसाब से हो रही है तो आने वाले टाइम के अंदर हो सकता है आपको ये $5000 भी देखने को मिले इस साल के एंड तक। और अगर मैं बात करता हूँ bitcoin की फॉर्म में, जैसे आपको बता दिया, लेकिन जो एक कॉइन है कहीं ना कहीं हम सबको पता है यूनिस्वैप, क्या पीछे इसने बहुत ज़बरदस्त परफॉर्म किया है। अगर उसकी कैलकुलेशन लेते हो और उसका चार्ट देखते हो तो आपको पता है कि ऑल ऑलमोस्ट जो है ये डिपेंड करता है इसके ऊपर ही, इथीरियम के प्लेटफॉर्म के ऊपर ही। और इसकी जो कॉइन की जो डेवलपमेंट होनी है, यूनिस्वैप 5 मई को जो है वी थ्री लॉन्च होना है और उसके बाद में कुछ अनाउंसमेंट आने वाले टाइम में हो सकती है। तो आने वाले टाइम में हो सकता है ये आपको पचास डॉलर से पिछहत्तर डॉलर भी देखने को मिले। इसके अंदर इतना पोटेंशियल है इस कॉइन के अंदर अभी भी। और अगर आप देखते हो कि नौवीं रैंक पे ये चल रहा है इस टाइम पे, अगर पूरे पूरे ओवरऑल मार्केट देखते हैं और चवालीस डॉलर के आसपास ये ट्रेड कर रहा है और इसमें पोटेंशियल है यहाँ से 50 से पिछहत्तर डॉलर जाने का भी। तो इस पे कॉइन पे भी खासकर नज़र रखिएगा। अब अगर बात करते हैं जो इथीरियम के अंदर मैं एक चीज़ मिस कर दी है कि इथीरियम का जो आरएसआई है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा कंसर्न दिखाती है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये जो है ओवर बॉट पोजीशन के अंदर दिखा रही है और यहाँ पे हो सकता है कि तीन हज़ार डॉलर के आसपास ये ब्रीथ आउट करे, यानी कि तीन हज़ार डॉलर के आसपास हो सकता है कुछ दिनों के लिए स्टेबल हो ताकि आरएसआई जो है न्यूट्रलाइज हो या अंडर कंट्रोल आए, या यहाँ से हो सकता है दोबारे से ये जो है सत्ताईस सौ डॉलर से लेके पच्चीस सौ डॉलर दोबारे से खींचता हुआ दिखे इस महीने के अंदर। लेकिन अल्टीमेट जो target है हमारा जो है तैंतीस सौ से तैंतीस सौ पचास है, फिर जो है चार हज़ार डॉलर है, फिर हम इसको पाँच हज़ार डॉलर इस साल के एंड तक देखते हैं। बाकी अगर मोर टेक्निकली जाओगे तो कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग बाय का डे चार्ट के अंदर इसके अंदर सिग्नल मिल रहे हैं। ऑस्किलेटर्स लो वो भी बाय के दिखा रहे हैं सिग्नल, मूविंग एवरेजेस जो है स्ट्रॉन्ग बाय दिखा रही हैं। तो शायद ही कोई सिग्नल होगा जो इस टाइम पे या तो न्यूट्रल और बाय के अलावा सेल दिखा रहा हो। तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है इसके अंदर देखने के लिए। बाकी अगर मैं बात करता हूँ bitcoin की, राजा की, वो भी कुछ कम जो है पीछे नहीं है। और आप देख सकते हो कि ऑलमोस्ट उसने जो है कहीं ना कहीं अगले पिछले दो दिन के अंदर, तीन दिन के अंदर आपने देखा जो क्लोजिंग हुई थी, एक्सपायरी की जो क्लोजिंग हुई थी, उसके बाद एकदम से शूट किया और अभी जो है छप्पन से अट्ठावन हज़ार डॉलर के बीच में ट्रेड कर रहा है। अट्ठावन हज़ार पाँच सौ इसको एक रेजिस्टेंस है, आप देख सकते हो। हमने आपको पहले भी वीडियो में बताया है, अगर उसके ऊपर क्लोज कर पाता है तो फिर ये साठ हज़ार डॉलर और हम आने वाले टाइम के अंदर अभी भी एक से दो महीने के अंदर इसको जो नया इसका ऑल टाइम हाई है ऑलमोस्ट पैंसठ हज़ार डॉलर का, उससे ऊपर देखते हैं और हम अल्टीमेटली अभी भी इसको आने वाले एक दो महीने के अंदर पिचहत्तर हज़ार डॉलर तक देख सकते हैं, अगर ये पचास हज़ार डॉलर से ऊपर मेंटेन करता है। क्योंकि अगर ओवरऑल देखें सिचुएशन, इसके अंदर भी सिग्नल जो है बाय के ही मिल रहे हैं। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ XRP की, बहुत सारे लोग हमसे XRP के बारे में भी पूछ रहे हैं। XRP हमने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था जब वीडियो बनाई थी कि दो डॉलर के आसपास, डेढ़ डॉलर के आसपास प्रॉफिट बुक करो, नीचे आए एक डॉलर को पे जो इसको सपोर्ट है वहाँ पे आप ले सकते हो और वहाँ से दोबारा से यह आपको डेढ़ से दो डॉलर दिख सकता है। इस टाइम पे one point five eight dollar चल रहा है, लेकिन अल्टीमेटली आप इसको दो डॉलर या इसका नया ऑल टाइम हाई बनाते भी देख सकते हो। लेकिन अभी जो इमीडिएट target हम इसका लेके चल रहे हैं वो लेके चल रहे हैं जो कि इसने लास्ट टाइम कोशिश की थी दो डॉलर के आसपास ब्रेकआउट करने की, लेकिन वहाँ पे वो रेजिस्टेंस मिला और वहाँ सेल आउट देखने को मिला। तो हो सकता है ये दोबारा से दो डॉलर के लिए ट्राई करे। बात करें BNB की, BNB के अंदर हम सबको पता है कि बहुत सारी डेवलपमेंट हो रही है, बाइनेंस चेन पे भी बहुत जो है प्रोजेक्ट आ रहे हैं, तो हो सकता है ये शूट करे। लेकिन यहाँ से साढ़े छः सौ डॉलर जो है इसको एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, अगर इसके ऊपर ब्रेकआउट करता है तो ये हो सकता है सात सौ से साढ़े सात सौ डॉलर ट्राई करे। और कुछ अगर अनाउंसमेंट कर दे सीजी का, आप सबको पता है कुछ भी हो सकता है, तो हो सकता है इमीडिएटली आपको पंप देखने को मिले। लेकिन साढ़े छः सौ से उसके ऊपर अगर क्लोज करता है तो ही आप इसके अंदर एंट्री लीजिएगा, फिर ये सात सौ से साढ़े सात सौ डॉलर आपको ट्राई करते दिख सकता है। अगर मैं बात करता हूँ रेजिस्टेंस इसको सपोर्ट की, तो ऑलमोस्ट साढ़े पाँच सौ डॉलर के आसपास इसको सपोर्ट है और अल्टीमेट जो सपोर्ट है उसको है ऑलमोस्ट चार सौ बीस डॉलर के आसपास। तो इस कॉइन पे भी जो है नज़र बनाए रखिएगा। एक कॉइन और आपको बता दूं कि sia coin आपको एक्यूमुलेशन देखने को मिल रही है, वॉल्यूम बढ़ा था, आप सबको पता है कि हमने जो बताया भी था कि सौ सटोशी तक ये जा सकता है और ये गया भी। अभी जो है आप देख सकते हो थोड़ा एक्यूमुलेशन चल रही है। तो अगर आप सटोशी के अंदर target लेते हो, अगर सत्तर के आसपास या सिक्सटी फाइव सटोशी के आसपास इसके अंदर एंट्री मिलती है तो आप एंट्री ले सकते हो। आने वाले टाइम के अंदर आपको ये पिचासी से सौ सटोशी दोबारा ट्राई करता दिख सकता है। तो दोस्तों ये सारी latest update थी, मुझे लगा आपको देनी चाहिए इथीरियम को लेके, bitcoin को लेके, XRP को लेके। अगर आप कोई कॉइन और चाहते हो जिसकी हम एनालिसिस करें या आपको बताएं सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, नीचे हमें कमेंट में ज़रूर पूछिएगा, हम कोशिश करेंगे बताने की। बाकी जो भी latest update के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, हम यहाँ पे जो भी अपडेट होती है वो देने की कोशिश करते हैं। और Twitter और Telegram को भी फॉलो कर लीजिएगा।
जो भी इंस्टेंट अपडेट के लिए आप। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा Twitter, Telegram, व्हाट्सएप जहां आपका मन करे, और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। तो अभी के लिए मैं विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।